हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में win32 long path को कैसे Enable और disable करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। डिफॉल्ट में विंडो के अंदर आपको 260 कैरेक्टर से लिमिट होता है, उससे ऊपर आप नहीं जा सकते हैं, यानी उसके ऊपर का लंबा वाला पाथ आप ऐड नहीं कर सकते, क्रिएट नहीं कर सकते हैं, नहीं तो वहाँ पे एक मैसेज आएगा, the file name would be long for the distance folder, इस तरह का मैसेज वहां पे एक एरर आ जाएगा। तो इसको कैसे Enable करते हैं वो मैं आपको बताता हूं। तो इसको Enable disable करने के लिए बहुत सा तरीका है, उनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूं कैसे आपको इसको Enable disable करना है। पहला तरीका यह है कि आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है रेज एडिट, इस तरह से टाइप कीजिएगा reg edit, reg edit type करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कोई भी चेंजेस करने से पहले आपको क्या करना है, इसका बैकअप लेके रख लेना है। बैकअप लेने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, जहाँ पे भी इस फाइल को आप सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको फाइल नेम डाल देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक्सपोर्ट रेंज के नीचे यहाँ पे ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको सेव पे क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। इसी तरह जब भी आपको इसको रिस्टोर करना होगा तो आपको क्या करना है, फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको इंपोर्ट पे क्लिक कर देना है। इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद उस फाइल को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ओपन पे क्लिक कर देना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद ये रिस्टोर हो जाएगा। अब चलिए आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिख जाएगा लोकल मशीन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा सिस्टम, इसको डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा करंट कंट्रोल सेट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको कंट्रोलर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है फाइल सिस्टम, यहाँ पे आप सर्च कीजिएगा फाइल सिस्टम आपको दिख जाएगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट साइड में आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा लॉन्ग पाथ Enable, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जीरो होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वन टाइप कर देना है। यदि आप इसको Enable करना चाहते हैं तो वन टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद ये Enable हो जाएगा। इसी तरह जब भी आपको इसको Disable करना होगा तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जीरो डाल दीजिएगा। जीरो करने के बाद यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद ये Disable हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं, यदि आपने Enable किया होंगे तो Enable हो गया होगा, यदि आपने Disable किए होंगे तो Disable हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन ये हो गया। अब चलिए मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। दूसरा तरीका के लिए आपको क्या करना है, फिर से सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है ग्रुप, ग्रुप ऑप्शन दिख जाएगा, एडिट ग्रुप पॉलिसी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा कंप्यूटर कॉन्फ़िग, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडमिनिस्ट्रेटर टेम्पलेट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा सिस्टम, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा फाइल सिस्टम, इसको आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप या नहीं तो इसको यहाँ से बड़ा कर लीजिएगा। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको पाथ दिख जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको पाथ दिख जाएगा, कौन से फोल्डर के अंदर जाना है यहाँ पे आपको पाथ दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको राइट साइड में दिख जाएगा enable win thirty two long path, आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यदि आप इसको Enable करना चाहते हैं तो यहाँ से आप Enable कर सकते हैं। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसी तरह जब भी आपको Disable करना होगा तो आपको क्या करना है, इसको क्लिक करके आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। तो इस तरह से आप यहाँ से Enable Disable कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं, यदि आपने Enable किए होंगे तो Enable हो गया होगा, यदि आपने Disable किए होंगे तो Disable हो गया होगा। तो इस तरह से आप इसको Enable और Disable कर सकते हैं। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.